हेलो स्टूडेंट्स, आज का क्लास है complex number for class 11। Complex number का पिछलो वीडियो आप जरूर देखें। ये कॉम्प्लेक्स नंबर का मिसलेनियस एक्सरसाइज आज कर रहा हूं, पिछला वीडियो प्लीज जरूर देखिएगा, तब ठीक रहेगा। चलिए शुरू कर देते हैं miscellaneous exercise on chapter 5 class 11 के लिए। क्लास 11 के लिए question number 1 2 3 इस तरह से लिखा। अभी तक जो हमने सीखा है उस हिसाब से आप करिए। मतलब इवोल्यूट, इसको इवोल्यूट करना है, रिकॉल कर देता हूँ। आई का पावर 4 इक्वल टू 1 होता है, ओके। आई का power I square equal to minus one और आई का पावर 4 इक्वल टू 1। तो हम लोग ना 4 में जाएंगे, या ये कॉन्सेप्ट लीजिए, आई का पावर 4 ये 1 होता है, आई का पावर 8 इक्वल टू 1, आई का पावर 12 इक्वल 1, माने 4 का मल्टीपल होने से वो 1। इस आधार पे ये क्वेश्चन है। शुरू करता हूँ सोल्यूशन। आई का पावर यहीं से कर देता हूँ, आई का पावर 18, 18 माने क्या, आई का power 16 into I two, 16 to 18 हो गया, प्लस अब इधर बात करें तो 25 है, ठीक है, इसी तरह दे देता हूँ 25, आई का पावर 25 होल 3। क्या क्या हुआ काम, आई का पावर 16 तो 1, I square minus 1 plus 1 by I का पावर 24 इंटू आई, 25 था पावर तो 24 इंटू आई, 24 क्यों कि 4 का मल्टीपल में आता है, 4 4 2 जाए, 4 3 जाए, 12, 4 4 3, 4 6 जाए, 4 से ये डिविजिबल है, 6 इंटू 4। अल्टीमेट बात क्या, पावर 4 आने से वो वेनिश 1, ये 1, ये 1, ये 1, कहने का मतलब माइनस वन प्लस ये 1 हो गया तो 1 बाई आई का पावर 3। और एक बात, माइनस वन प्लस आई के 1 बाई आई है तो आई से मल्टीप्लाई करो ना, आई बाई आई स्क्वायर का पावर 3। ये हो चुका आपका माइनस वन, आई स्क्वायर माने माइनस वन माने माइनस आई का पावर 3। अल्टीमेट माइनस कॉमन दे देते हैं, 1 प्लस आई का पावर 3। क्यूब कर दो भाई, क्यूब करने में क्या है, minus a cube plus three a square, a square माने 1 square into b plus three a b square plus b cube. Minus common दे दिए इसका, ये आया कितना देख लीजिए इधर में, माइनस, अच्छा लिखता हूँ 1 आई स्क्वायर माने I one square plus three I, यहाँ आई स्क्वायर है, आई स्क्वायर माने माइनस वन तो ये माइनस थ्री आई का क्यूब माइनस आई, अब आप इसको सजा के लिख दो जैसा मर्जी, माइनस वन, वन और थ्री माइनस टू आया, माइनस टू आया और three i minus i plus two i आया। ये अगर माइनस भी कॉमन दे दें तो टू माइनस टू आई इसका आंसर हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर ये two minus two i LCM हुआ, इवेल्युएट ये कर दिए। नेक्स्ट उसमें चलिए ट्वेल्व टू नंबर में, टू नंबर में for any two complex number Z one and Z two prove that, ये प्रूफ करना है। हम लोग सोल्यूशन में पहले सपोज तो करने, let Z one equal to कुछ हो ए प्लस आई बी और Z two equal to C plus I D या एक्स प्लस आई वाई कोई लिख दो। मान लिए हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर को A plus I B form में, A plus I B form में लिख के हमें प्रूफ करना है real of Z one Z two. Therefore पहले आप Z one Z two product कर लेते हैं, ए प्लस आई बी फिर X plus I Y. Z one into Z two का बात है तो Z one into Z two कर लेते हैं। ये प्रोडक्ट करने से A X minus A Y I, A Y I minus B X I plus I square B Y, मतलब A X minus A Y I minus B X I minus I square minus one B Y. Ultimate आता क्या है, A X minus B Y, इधर में माइनस कॉम ये देने से आई कॉमन देने से बचता है A Y minus B X. ये रियल पार्ट, ये इमेजिनरी पार्ट। ओके, प्रूफ करना क्या था देखिए, real of Z one Z two equal to Z one into Z two तो निकाल लिए, इसका real part is A X minus B Y. A किसको माने थे देख लीजिए, A X minus B Y, A X real part, ये रियल पार्ट। अब ए कौन चीज है ये बताइए, ए कहाँ से लिखे ए, ये वाला A, A is real part of Z one, A माने रियल ऑफ जेड वन और एक्स माने real of Z two, real of Z two, बीच में माइनस बी है imaginary part of Z one, उधर में बी आया है, वाई का वैल्यू, वाई का value imaginary part of Z two, ये आसानी से प्रूफ्ड हो गया। ये सिंपल सिंपल बात है।
इमेजिनरी भी आ गया, all right. Question number two proof कर लिए। question number one ये आप खुद से भी बना सकते हैं, फिर भी मैं बना देता हूँ, कंफ्यूजन ना रहे, आप खुद बना के देखना, मिलेगा तो अच्छा लगेगा, नहीं मिलेगा तो मेरा हेल्प लीजिएगा, और कुछ नहीं। रेड्यूज इसको स्टैंडर्ड फॉर्म, स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब होता है A plus I B. A plus I B में फॉर्म में लिखना है तो पहले भाई सिंप्लीफाई करते हैं, इसी को सिंप्लीफाई ब्रैकेट वाला कर देते हैं, one minus four i one plus i, ये ऊपर जाएगा one plus i minus two one minus four i, ये ब्रैकेट वाला काम कर दिए हम लोग। और इधर में three minus four i five plus five plus i होना चाहिए, मैंने वन क्यों लिखा, five plus i, five plus i है, ऑल राइट। अच्छा सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, ये वन इंटू वन तो one, one plus i minus four i minus four i square, इधर में one plus i minus two minus minus four, two into four eight i, इधर ब्रैकेट में बचा हुआ है three minus four i five plus i, one इधर में वन और टू मिलके minus one, eight i plus i मतलब नाइन आई, इधर में वन प्लस ये फोर आई प्लस आई तो माइनस थ्री आई, ये आई स्क्वायर फिर माइनस वन माइनस माइनस ये प्लस फोर, इधर थ्री माइनस फोर आई ये फाइव प्लस आई, ऊपर आता है आपका minus one plus nine i divided by three, sorry three नहीं five minus three i, four one five minus three i, फिर इधर three minus four i five plus i, फिर मल्टीप्लाई आपको करना पड़ेगा, फिर रेशनलाइज करने पड़ेगा। करते हैं यहाँ के, इसको अगर मल्टीप्लाई करें, यहाँ करता हूँ, ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई होगा, चलिए ऊपर ऊपर multiply, three minus three minus four minus minus plus four i minus one से थ्री माइनस वन से फोर आई, अब ये नाइन थ्री जा twenty seven i, twenty seven i minus दो चौके छत्तीस, थर्टी सिक्स आई स्क्वायर, <coughs> नीचे बचता है एलसीएम मल्टीप्लाई कर देता हूँ, five into five twenty five plus five i minus fifteen i और माइनस थ्री आई स्क्वायर, ये minus three four i plus twenty seven i plus thirty one i minus i square है, आई स्क्वायर फिर माइनस हो जाएगा अल्टीमेट ये प्लस थर्टी सिक्स, नीचे में भी twenty five plus five i minus fifteen i मतलब minus ten i minus i square माने माइनस वन, ये माइनस प्लस थ्री, आता है हम लोग का थर्टी सिक्स माइनस थ्री तो thirty three plus thirty one i, नीचे आता है twenty eight minus ten i. ये एक रूप में आया, इतना बड़ा सिंप्लीफाई होके, तो आगे भी फिर करता हूँ, इसको मिटा दूँ। इतना आने के बाद इसको रेशनलाइज करना है हमें, thirty three plus thirty one i divided by twenty eight minus ten i into twenty eight plus ten i, twenty eight plus ten i. फायदा क्या रेशनलाइज कर रहा हूँ, ट्वेंटी एट का स्क्वायर प्लस टेन का square, A square minus B square होता है, लेकिन आई के लिए आई स्क्वायर होकर माइनस वन अल्टीमेट। फिर से बोल देता हूँ, A plus B into A minus B, हम लोग जानते हैं A square minus B square, तो अगर A plus I B into A minus I B लिखेंगे तो A square minus B I का स्क्वायर मतलब A square minus B square, फिर एगो माइनस वन आई स्क्वायर का ultimate A square plus B square लिखा जाता है इसको। ऑल राइट, तो ये twenty eight minus ten i, twenty eight plus ten i, twenty eight का स्क्वायर प्लस टेन का स्क्वायर। अब इधर मल्टीप्लाई करते हैं, thirty twenty eight into thirty three, eight three जा ट्वेंटी फोर कैरी टू, छः दो आठ, और तीन चौबीस के चार हाथ में दो, तीन दो छः दो आठ, ठीक है, फोर आठ चार ट्वेल्व के टू हाथ में one, nine twenty four, nine twenty four इससे मल्टीप्लाई किए, plus three three zero i plus ये twenty one, twenty eight into thirty one करता हूँ, एट वन जा एट टू, इधर एट थ्री का ट्वेंटी फोर कैरी टू, तीन दूना छः आठ, आठ चार दो सिक्स एट। तो मल्टीप्लाई कर रहे थे हम लोग, थर्टी थ्री से ये लिख दिए, थर्टी थ्री से टेन आई ये वाला लिख दिया, अभी थर्टी वन इंटू ये, thirty one into twenty eight क्या eight sixty eight, eight sixty eight i plus अब थर्टी वन इंटू टेन ये तो three one zero i square by जो है इधर में इक्वल टू नाइन ट्वेंटी फोर, अच्छा लिख देता हूँ nine twenty four three thirty i eight sixty i plus eight six plus three nine eight plus three eleven i plus यहाँ पर था मल्टीप्लाई थर्टी वन तीन सौ दस आई, तीन सौ दस ये क्यों दिए, तीन सौ दस i, thirty one into ten plus three hundred ten i square, ultimate i square में माइनस वन, ये माइनस थ्री वन जीरो हो जाएगा। इधर जो ट्वेंटी एट का स्क्वायर कितना होता है, ट्वेंटी एट का स्क्वायर एट एट जा sixty four carry sixty four carry six और नौ सोलह छः बाईस के दो हाथ में दो दो, एट टू जा सिक्सटीन का six carry one, two to जा four, one five, four eight seven, seven eighty four कहाँ किए थे ट्वेंटी एट, इधर twenty eight twenty eight, seven eighty four plus hundred आया क्या हम लोग का नाइन ट्वेंटी फोर से ये घटा देते हैं, फोर से जीरो, ये रियल नंबर, फोर से जीरो घटाएंगे फोर, टू से वन घटाएंगे वन, नाइन से थ्री कराएंगे six, plus one one nine eight I divided by A जो होता है एट एट्टी फोर। और काटा काटी अगर दो से कॉमन लेके काटे तो चलिए दो से कॉमन लेके काटते हैं, दो थ्री छः थ्री जीरो सेवन प्लस दो पंचे दस ग्यारह दो नमा अठारह, ये आया। इधर में eight eight four eight eight four, ये टू से काट देते हैं, फोर फोर टू हो जाएगा, तो three zero seven plus five ninety nine I divided by four four two, ये आंसर आप दे सकते हो, और भी कटेगा तो काट सकते हैं इस तरह से। तो अगला क्वेश्चन अगला वीडियो में करता हूँ, छोटा छोटा बना के। ओके, आप।